हेलो दोस्तों, welcome to naturalvlogging. आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे फ्रूट के बारे में बताऊंगा जिसका नाम आपने कम ही सुना होगा। जी हाँ, हम बात करेंगे ड्रैगन फ्रूट के बारे में। इस वीडियो को खास शूट करने के लिए मैं कुरुक्षेत्र के पास के गांव में आया हूं और ये खेत है अनु भैया का, जो इसकी farming करते हैं। तो आज पूरा वीडियो हम इन्हीं के खेत में शूट करेंगे। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और इसको लाइक करना ना भूलें। तो सबसे पहले मैं आपको इसके ओरिजिन के बारे में बताऊंगा। ड्रैगन फ्रूट मैक्सिको और सेंट्रल अमेरिका में पाया जाता है, पर अब तो ये पूरे वर्ल्ड में उगाया जाता है। ड्रैगन फ्रूट की टोटल फाइव स्टेजेस होती हैं और ये एक कैक्टस प्लांट पे आता है। प्लांट कहना सही नहीं होगा क्योंकि ये एक तरह से इसकी वाइन ही है। तो आप इसकी स्टेज देखें, ये इसकी फर्स्ट स्टेज है, ये इसकी सेकंड स्टेज है, ये इसकी थर्ड स्टेज है, ये इसकी फोर्थ स्टेज है और इन द लास्ट ये इसकी फिफ्थ स्टेज है। इसकी farming कैसे होती है ये बताने से पहले मैं आपको इसके कुछ हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगा। ड्रैगन फ्रूट एक फैट फ्री और हाई फाइबर फ्रूट है। ये विटामिन ए और कैल्शियम में रिच होता है। ये हमारे ब्लड शुगर लेवल को कम करता है और ये हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है क्योंकि इसके अंदर विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। ये हमारे बॉडी में आयरन लेवल को बढ़ाता है और इसके कारण ब्लड में ऑक्सीजन की सर्कुलेशन बहुत अच्छे से होती है। जैसा मैंने आपको पहले बताया था, ये एक कैक्टस प्लांट है, तो इसको कम से कम पानी और ज़्यादा से ज़्यादा धूप चाहिए होती है और वाइन होने के कारण इसको एक सॉलिड सपोर्ट चाहिए होता है, जो कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अनु भैया ने अपने खेत में जगह जगह पर पिलर लगा रखे हैं प्रॉपर गैप देकर, और उन्होंने अपने पिलर्स को ग्राउंड लेवल से थोड़ा ऊंचा ही रखा है ताकि इसके अंदर एक्सेस वाटर ना जा पाए और इसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से हो। वीडियो में आप देख पा रहे होंगे इन्होंने कुछ पेड़ काट रखे हैं। ये पेड़ नीम और डैंक के थे। इन्होंने ये पेड़ इसलिए काटे क्योंकि इनकी वजह से ड्रैगन फ्रूट पर छाएँ आ रही थी और इसको ज़्यादा से ज़्यादा धूप चाहिए होती है, तो छाया होने के कारण इसकी ग्रोथ थोड़ी कम हो रही थी। पर अब इन्होंने काट दिए हैं, इनकी ग्रोथ अब थोड़ी ठीक हो गई है और इस पर फ्रूट अब अच्छे से आ रहा है। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, इन्होंने अपने पेड़ पिलर से अच्छे से बांध रखे हैं क्योंकि इनकी हाइट पाँच से दस फीट तक हो जाती है और इनकी लाइफ स्पैन बीस से तीस साल तक होती है। ड्रैगन फ्रूट को कम से कम मॉइस्चर चाहिए होता है क्योंकि आप देख रहे हैं इसके स्टेम पे कांटे हैं, जो कि ट्रांसपिरेशन एक प्रोसेस होती है जिससे जो एक्सेस वाटर है वो लॉस कर लेते हैं, तो इनको कम से कम मॉइस्चर चाहिए होता है और जो इसके अंदर एक्स्ट्रा वाटर होता है वो ड्रैगन फ्रूट में स्टोर हो जाता है। इसके कारण ये बहुत ही फ्रेश और जूसी फ्रूट होता है। ये फ्रूट कभी ख़राब नहीं होता, हमेशा फ्रेश रहता है और एनिमल्स भी इस पर नहीं आते क्योंकि एक तरह से इस पर कांटे लग रखे होते हैं, तो उसकी सेफ्टी भी बहुत ज़्यादा है। इन्होंने अपने खेत में इसको as a main crop use किया है और जो बीच में गैप है इसमें आप कुछ भी कोई भी फसल लगा सकते हैं एज अ साइड क्रॉप।
अभी ये पौधे सिर्फ दो साल के हैं, पर कुछ ही सालों में इसकी हाइट भी बढ़ जाएगी और ये पूरा पिलर कवर हो जाएगा। इन्होंने जो एक्स्ट्रा पेड़ थे वो काट दिए हैं और आप जैसे कि देख सकते हैं बीच में आपने ये नींबू का लगा रखा है, इसकी भी बहुत अच्छे से ग्रोथ हो रही है। और साथ ही साथ इन्होंने साइड में ये अमरूद का भी लगा रखा है, इस पर भी अच्छा फ्रूट आ रहा है। ड्रैगन फ्रूट को लगाने की कॉस्ट थोड़ी एक्सपेंसिव है, लगभग पाँच लाख प्रति एकड़, पर इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है पर सप्लाई कम, इसलिए इसका रेट भी बहुत ज़्यादा है। तो एज इनकम जनरेटिंग क्रॉप ये बहुत ही अच्छी फार्मिंग है। इसमें सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें आप ज़्यादा पानी ना दें, क्योंकि पानी ज़्यादा देने से इसके अंदर फंगस आ जाती है और फंगस के कारण जो उसकी रूट है जो स्टेम वो ख़राब हो जाती है। फिर उसको कट करके अलग करते हैं जिससे फिर वो ठीक होता है। तो इसको कम से कम पानी दें और इससे इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होएगी। और आप इसको जैसे ये देख सकते हैं इसकी ग्रोथ अच्छी हुई है इस साइड, क्योंकि इस साइड जो ये पेड़ थे छाए वाले वो नहीं थे। और आगे आप देख रहे हैं इन्होंने कैसे लगा रखे हैं पौधे। इसकी, इस प्लांट की भी ग्रोथ अच्छी से हो रखी है, इसने इन्होंने अच्छे से बाँध रखे हैं। इस प्लांट की एक ख़ास बात है कि इस पर कोई पेस्ट अटैक नहीं होता, फंगस के अलावा इस पर कोई भी पेस्ट अटैक नहीं होता। ये प्लांट एक नेचुरल इन्वायरमेंट में ग्रो होता है तो उसको कोई भी न्यूट्रिएंट्स नहीं चाहिए होते। पर अगर आपको ज़्यादा ही थोड़ा इसको बूस्ट अप करना है तो इस पर आप पोटैश या बोरोन की स्प्रे कर सकते हैं। और आप ध्यान दें जो इसकी ऊंचाई है उससे ऊंचा कोई भी पेड़ न लगाएं जिससे इस पर थोड़ी शेडो आए, उससे इसकी जो ग्रोथ होती है थोड़ी कम होती है। इसको बिल्कुल ओपन सनलाइट चाहिए, ओपन इन्वायरमेंट चाहिए। अगर उस इन्वायरमेंट में आप इसको रखेंगे इसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी होएगी। जैसे आप देख सकते हैं इस पर कितने अच्छे अच्छे फ्रूट आ रखे हैं। इसकी जो फार्मिंग है वो बहुत ही सिंपल और प्रिमिटिव है, बहुत आसानी से हो जाती है। थोड़ा एक्सपेंसिव है मगर इन फ्यूचर जब ये बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है वो सारा कवर कर लेती है जो हमारे एक्सपेंसेस हैं। और जिनके बीच में गैप है आप कोई भी साइड क्रॉप यूज़ कर सकते हैं, जैसे इन्होंने नींबू लगा रखे हैं, अमरूद लगा रखे हैं। ये आप हाइब्रिड भी लगाएं क्योंकि जो हाइब्रिड है उनकी हाइट कम होती है और ज़्यादा फ्रूट देते हैं। और जैसे मैंने आपको बताया ज़्यादा हाइट वाले पेड़ हमें यहाँ नहीं चाहिए। इन्होंने बस यही गलती करी थी कि वहाँ पेड़ लगा दिए थे। इस साइड आप थोड़ा देख सकते हैं यहाँ थोड़े कम पेड़ हैं, उस साइड ज़्यादा थे मगर इस साइड कम है। इस साइड कम पेड़ होने के कारण इन पे ज़्यादा ग्रोथ हुई है, ये ज़्यादा बूस्टअप हो रखे हैं, इस पे ज़्यादा फ्रूट्स आ रखे हैं। और ये इन्होंने एक छोटा सा नींबू का प्लांट लगा रखा है, यहाँ भी लेफ़्ट साइड में भी लगा रखा है। और सामने इन्होंने एक अमरूद का प्लांट लगा रखा है।
इन्होंने अभी दो ही साल हुआ इनको ये फ़ार्मिंग स्टार्ट करे हुए। और मैं आपको एक ख़ास बात बताता हूँ, जो आप ये देख रहे हैं, जो इसका जो फ्लावर है, ये रात में ब्लूम होता है, रात में खिलता है, जो अच्छा लगता है। और लेफ़्ट साइड में जो आप ये प्लांट देख रहे हैं, ये चंदन का प्लांट है, इसका नाम आपने सुना ही होगा। जो इसकी लकड़ी होती है, ये बहुत ही कॉस्टली, बहुत ही एक्सपेंसिव होती है। और ये आप देख रहे हैं, इसके ड्रैगन फ्रूट्स के बर्ड्स हैं जो अच्छे लग रहे हैं ये। और जो राइट साइड में जो आप ये देख रहे हैं, ये ऐसे बन जाएंगे खिलकर। साथ ही मुझे यहाँ पर एक रूट मिली है, जैसे आप देख रहे हैं इस पर फंगस लग रखी थी, भैया ने इसको काट के अलग कर दिया, जो एक्सेस पानी दिया इस पर फंगस लग गई, इन्होंने इसलिए काटा ताकि इस पर पूरे पेड़ पे ना आ सके। और साथ में आप देख पा रहे होंगे इन्होंने जगह जगह पर मधुमक्खी के जो बॉक्सेस हैं वो रख रखे हैं, क्योंकि जो मधुमक्खी का डंक होता है वो फ्रूट की ग्रोथ करने में बहुत हेल्प करता है। और साथ ही साथ मधुमक्खी रखने के दो तीन बेनिफिट और हैं। एक ये है, ये पोलिनेशन में बहुत हेल्प करती हैं नींबू के प्लांट की, और साथ ही साथ ये शहद भी देती हैं। dragon fruit की जड़ों से नए नए बेबी प्लांट निकलते रहते हैं, जिससे हम नए पौधे तैयार कर सकते हैं। अब आप देखिए यहाँ प्लांट्स जो इनकी ग्रोथ है बाकी के मुकाबले अच्छी हो रखी थी, क्योंकि यहाँ इनको प्रॉपर सनलाइट मिली। देखिए इसकी ग्रोथ अच्छी हो रखी है, इस पर बहुत अच्छे फ्रूट्स आ रखे हैं। और आप देख सकते हैं इस प्लांट की भी ग्रोथ बहुत अच्छे से हो रखी है। और जो इसकी ये स्टेम है इस पर छोटे छोटे बेबी फ्रूट्स आ रखे हैं। यहाँ आप देख सकते हैं अनु भैया ने ड्रैगन फ्रूट्स की पौध तैयार कर रखी है, छोटे छोटे पौधे यहाँ बना रखे हैं इन्होंने, और इन्होंने हमें भी कुछ प्लांट्स दिए हैं इसके। आप लोगों को dragon fruit एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए, आपको बहुत पसंद आएगा, इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी बहुत अच्छे हैं। चलो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को बनाने के लिए अनु भैया ने हमारी बहुत हेल्प करी है, बहुत कोऑपरेट किया है, इसलिए हम उनको दिल से thank you बोलते हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर मैंने कुछ मिस किया हो तो आप ज़रूर बताएं, मैं वो भी मेंशन कर दूंगा। मैं जल्दी मिलूंगा आपको एक न्यू अमेजिंग वीडियो के साथ। जब तक आप वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। आप सब्सक्राइब नहीं करते, सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।